Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। अभी जो है दोपहर का टाइम हो रहा है, लंच में आज भिंडी की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ मैं, जिसके लिए मैंने कढ़ाई गैस पे रख के उसके अंदर मस्टर्ड ऑयल अच्छे से पका लिया है। जैसे ही हमारा तेल पक गया तो इसमें मैंने प्याज ऐड कर दिया, इस तरीके से लंबी लंबी काट के। फिर जो है भिंडी भी ऐड कर दी है। थोड़ी सी सब्ज़ी बना रही हूँ अपने लिए, दिया के लिए, और ये भी ना थोड़ी बहुत बच ही जाती है, पूरी एकदम फिनिश नहीं हो पाती है। इसको इस तरीके से पहले चला लेंगे, then उसके बाद जो भी बेसिक मसाले हैं वो मैं ऐड करूँगी। उससे पहले टमाटर डाल देती हूँ थोड़े से, क्योंकि ना एक ही टमाटर बच रहा था फ्रिज में, वो भी थोड़ा सा ख़राब हो रहा था, तो मैंने जो सही सही था वो निकाल के इसमें डाल दिया। मेरे को अच्छा लगता है डालना, इसलिए मैंने डाला, अदरवाइज़ कई लोग जो है बिना टमाटर के अच्छी सब्ज़ी बना लेते हैं।
सो, टमाटर डालने के बाद मैंने इसमें नमक डाल दिया, थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दी, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। Then उसके बाद इसमें मैंने जो है जो मैजिक मसाला होता है ना मैगी वालों का, वो ऐड किया। वो डालने के बाद ना मुझे भिंडी की सब्ज़ी स्पेशली बहुत बहुत अच्छी लगती है। और किसी सब्ज़ी में मैं ये मसाला डालूँ या ना डालूँ, मैं इसमें ज़रूर डालती हूँ, बहुत अच्छी लगती है सब्ज़ी। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, then अभी ढक्कन लगा के अच्छे से पका लेंगे। थोड़ी बहुत आपको बैकग्राउंड वॉइस आ रही होगी, बाहर वाले रूम में बैठी हूँ, दियो अंदर सो रही है, तो मैंने कहा चलो थोड़ा बाहर बैठ के एडिटिंग कर लेते हैं, टाइम से वीडियो चली जाएगी। पता नहीं आप लोग कहाँ चले गए, कहाँ क्या कर रहे हो, छुट्टियाँ मनाने चले गए, वीडियो ही नहीं देख रहे हो, व्यूज़ ही नहीं दे रहे हो, बट कोई नहीं, मुझे तो अपना काम करना ही करना है। तो सब्ज़ी को मैंने ढक दिया है, then उसके बाद थोड़ी देर बाद मैंने खोल के चेक किया। वीडियो बीच में मैंने मतलब रोक दी थी, फिर तभी मैंने ऑन की जब मुझे चेक करनी थी सब्ज़ी। तो सब्ज़ी में अभी थोड़ी बहुत कसर है, फिर से ढक देंगे। तब तक हम क्या करेंगे, तब तक हम आटा गूंद देंगे। सारे काम साथ के साथ चलते रहेंगे तो आराम से काम हो जाएगा। मैं आटा गूंद के ना रखती ही नहीं हूँ, थोड़ा बहुत ही आटा गूंदती हूँ। देखो अभी मैंने एक ही, एक या आधा ही जो है बॉक्स लिया होगा, जो डब्बा डाला हुआ है ना वो आधा ही लिया होगा मैंने, क्योंकि एक टाइम भी खाई जाए ना रोटी तो सही है, एक टाइम गूंदे हुए आटे की, या फिर अभी जैसे दोपहर में किया है तो रात तक चल जाए, इतना बहुत है। मैं एक्स्ट्रा गूंद के नहीं रखती हूँ, जैसे थोड़ा सा भी पुराना हो जाता है ना कोई भी चीज़, चाहे सब्जी हो चाहे आटा हो, अपने घर में मैं नहीं खा पाती। मम्मी के घर पे मुझे हर चीज़ फ्रेश लगती है, चाहे वो दो दिन पुरानी हो चाहे एक दिन पुरानी हो, पता नहीं मुझे ऐसा क्यों फील होता है। तो फटाफट से आटा भी गूंद लेंगे। सब्जी देखो अभी भी हो ही रही है, बस एक लास्ट अभी चेक करूँगी, उसके बाद गैस बंद कर दूँगी। तो आटा भी फटाफट से गूंद लूँगी मैं जल्दी जल्दी से, थोड़ा सा ही है, ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती थोड़े से आटे में। और यहाँ पर मैं लास्ट टाइम अपनी सब्जी चेक कर रही हूँ, आटा गूंद चुका है, साइड में रख दिया है मैंने, और सब्जी ऑलमोस्ट हो ही चुकी है, यमी यमी सी। किस किस को पसंद है भिंडी की सब्जी, कमेंट करके नीचे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और
किस तरीके से बनाते हो आप लोग? कई लोग भरवा भिंडी बनाते हैं। पहले बनाते थे हम लोग भरवा भिंडी जब ज़्यादा लोग रहते थे ना, तब भरवा भिंडी बनाते थे। और मेरी देवरानी ने बोला था आएँगी रहने के लिए दो तीन दिन के लिए, लेकिन अभी तो आई नहीं। देखते हैं कब आती है, पूछूँगी। तो यहाँ पर मैंने दीव की प्लेट लगा दी है, आप लोग भी आ जाइए, खा लीजिए भिंडी की सब्ज़ी और पराठा। साथ में मैंने पराठा ही बनाया है। पता नहीं भिंडी की सब्ज़ी के साथ मुझे नॉर्मल रोटी अच्छी नहीं लगती, इसके संग पराठा ही अच्छा लगता है। फिर उसके बाद खाना खाने के बाद मैंने मैंगो कट कर लिया है, इतने सारे मैंगो, वो भी बड़े बड़े जो है। अभी बड़ी मम्मी आई थी परसों तो लेकर आई थी, उसको ख़त्म करना है वरना ख़राब हो जाएँगे। तो फटाफट से मैंने मैंगो भी कट कर लिया है, अभी दोपहर में फिर रात को खा लेंगे।
सो खाना खाने के बाद, आम खाने के बाद दिया और मैंने बहुत देर तक रेस्ट किया। दिया ने टीवी भी देखा, दियो ने डांस भी किया और बहुत सारा <clears throat> खेले भी। पता नहीं मेरे गले को क्या हो रहा है, गला बहुत जल्दी जल्दी ख़राब हो जाता है, बताना ऐसे क्यों होता है। तो यहाँ पर मैंने मशीन जो बाहर मैंने रखी हुई थी इतने टाइम से, उसको कर दिया अंदर। इतनी हवा चल रही है ना बाहर, आजकल लू चल रही है, उसमें इतनी ज़्यादा डस्ट होती है। एक तो पूरा आँगन जितनी बार साफ़ करो उतनी बार गंदा, गेट के बाहर का एरिया भी मिट्टी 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 हो रखा है बहुत ज़्यादा। कितनी बार ही सफाई करो। फ़िलहाल तो मैं जो है एक दो बार ही करती हूँ, सुबह या फिर शाम को या फिर सीधा शाम को आँगन जो है कर लेती हूँ ज़रूर। बहुत ज़्यादा मिट्टी है तो बाहर जितनी भी चीज़ें होती हैं, जैसे कि स्कूटी भी खड़ी होती है वो भी गंदी हो जाती है, और मशीन तो बहुत ही ज़्यादा गंदी हो रखी थी, बहुत ज़्यादा। तो मशीन को अच्छे से मैंने क्लीन करके अंदर ही कर दिया। मैंने कहा जब कपड़े धोने होंगे तब मैं निकालूंगी, वैसे भी मैं हफ्ते में एक बार मशीन लगाती हूँ, तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि बार बार निकालनी पड़ेगी, एक ही बार निकालनी पड़ेगी हफ्ते में। तो मैंने इसमें गंदे कपड़े डाल दिए हैं जो बाहर रखे थे एक दो दिन के, बाकी इसमें अच्छे से इस तरीके से पन्नी चढ़ा के, ये डाइनिंग टेबल वाली पुरानी पन्नी है जो मैं इस तरीके से यूज़ कर रही हूँ। पहले मैंने इसको जो है बिस्तर पे बिछाना शुरू किया था खाना खाते टाइम, फिर मैंने यहाँ पर बाहर, मेरे पास कुछ नहीं था मशीन को ढकने के लिए, तो ये मैंने ऐड कर दिया। बाकी ना चद्दर वद्दर डालो वो अजीब सी लगती है, और पानी वानी जैसे बारिश वारिश का पड़ता है तो फिर वो भीग जाती है, उसकी वजह से मशीन भी भीग जाती है चादर की वजह से। तो ये लगाने से ना प्रोटेक्शन रहता था। फिर उसके बाद देखा पीछे काफ़ी ज़्यादा डस्ट हो रखी थी मशीन के पीछे, काफ़ी ज़्यादा जाले भी लग रहे थे, डस्ट भी हो रखी थी, तो इस सबको अच्छे से क्लीन किया। ये कैसी आवाज़ आ रही है भाई, अच्छे से क्लीन किया पाइप लगा के। इतना ज़्यादा प्रेशर यहाँ पे नहीं आ रहा है इस वाले नल में, पता नहीं क्यों क्या दिक्कत हो गई है, कहीं नल ऐसे हो रखे हैं बिल्कुल अजीब से। ऊपर का शावर भी टूट गया, वरना मैं शावर जो है ठीक करवाना चाहती थी। दिया यहीं पर नहा ले तो ज़्यादा अच्छा है। अभी उसी के लिए जगह साफ़ कर रही हूँ ताकि वो अच्छे से नहा ले। फिर उसके बाद हम लोग आ गए थे मम्मी के घर पे। एंट्री करते ही मैंने देखा सामने लग रही है नई खड़ी, और हमें आते आते देखो सवा आठ हो गए। आज हम बहुत लेट आए हैं।
बीच में रोक रोक के वॉइस ओवर कर रही हूँ, मेरा गला एकदम ख़राब होता जा रहा है। बहुत late हो गए हम, वरना हम यूजली आ जाते हैं छः बजे के आसपास। नेहा नहाने गई हुई थी और ये देखो दोनों आज येलो येलो हो रखी है। मम्मी गई थी आज मार्केट सोना को लेके, उसके स्कूल शूज़ उसको दिलवाने थे। नेहा नहीं गई थी, नेहा घर पे ही थी। तो मम्मी दीयू के लिए नेल्स लेकर आई थी और लिपस्टिक लेकर आई थी। जो मतलब सोना चीज़ लेकर आई थी अपने लिए, वो ही सेम दीयू के लिए लेकर आई थी। सो यहाँ पर सोना दीयू से बोल रही थी, मत निकाल अपनी चीज़ें, मत निकाल, ये मचल जाएगी। और सच में इसका देखो, ऐसे भाग रही थी जैसे इसके ही काम की कोई चीज़ है और वाप चली ही गई थी ये देखो। इसको तो इसको लग रहा था कुछ खाने पीने की चीज़ें हैं, अट्रैक्टिव सी चीज़ें। लिपस्टिक जो थी पेंसिल की शेप में थी, लिप बाम है ये बच्चों का। तो ये देखो, उसको चाहिए था ये सब चीज़ें, बच्चों को कुछ क्या ही पता होता है। और सोना ने देखो आज बहुत ही अच्छी सी टी शर्ट पहन रखी है। इसके इधर ना मतलब नेहा के उधर काफ़ी अच्छी टी शर्ट्स वगैरह मिल जाती है। घर बैठे ही मतलब गली में इतने अच्छे अच्छे बेचने वाले आ जाते हैं, बहुत अच्छी मिल जाती है। तो नेहा ने काफ़ी सारी चीज़ें खरीदी थी आने से पहले और यहाँ से फिर नहीं खरीदी। पहले नेहा बोल रही थी यहीं से शॉपिंग करूँगी, इसके पास कपड़े नहीं हैं सोना के पास, सारे छोटे हो गए। बच्चे बढ़ते हैं ना तो कपड़े सारे ही छोटे हो जाते हैं। और यहाँ पर ये शूज़ मैं दिखाती हूँ आप लोगों को, मम्मी लेकर आई थी। प्लीज़ बैकग्राउंड वॉइस को इग्नोर कीजिएगा। तो ये मम्मी लेकर आई थी, इसके शूज़ नेहा नहीं मंगवाए थे। तो ये ब्लैक वाले हैं, इसके आना वो चिपकन वाले चलते हैं, ये देखो वैसे वाले नहीं चलते, जो कैसे वाले होते हैं मुझे याद ही नहीं आ रहा वो। ये साइड में ये चिपकन वाले होते हैं, ये इजी भी रहते हैं। दिया के पास भी ना दो जोड़ी हो गए, एक तो सोना के पहले वाले और अब जो छोटे हुए हैं वो भी नेहा लेकर आ गई है, तो इसके पास भी दो जोड़ी हो गए हैं। बाकी वाइट वाले शूज़ जो हैं वो वही बैडमिंटन जो है शूज़ होते हैं ना, ये पीटी शूज़ वही वाले चलते हैं। इसमें वो वाले नहीं चलते चिपकन वाले, लेकिन मैं दिया के जैसे स्कूल के लिए लेकर आई थी वाइट वाले, मैं चिपकन वाले ही लेकर आई थी सोना के देख के ही। बाकी इसमें इस सोना की सैंडो बनियान है और ज़्यादा कोई शॉपिंग करी नहीं, यही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें थी यही लेकर आई थी। और यहाँ पर शैंकी कुछ राशन लेकर आया, वही हम खोल के देख रहे थे। सत्तू लेकर आया है, बाजरा लेकर आया है चिड़ियाओं के लिए। बाकी नेहा बोल रही थी चावल भी मंगाए थे अच्छे वाले थोड़े से, जो नॉर्मल खाने में यूज़ करते हैं डेली में, वो भी अच्छे हैं, लेकिन कभी-कभी कोई आ जाता है ना तो, तो अच्छे वाले चाहिए होते हैं। तो बस मम्मी को दिखाने के लिए लेके जा रही थी मैं कि कैसा है चावल, यही वाला मंगाया था ना, तो मम्मी देख के कह रही थी हाँ सही है सही है। मैं भी ना बासमती राइस जो है ना इंडिया गेट का यूज़ करती हूँ, तूबर राइस बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी होता है वो भी। मम्मी ने बनाई थी ये सब्जी आलू सेम की। बीच में मुझे कितने ही कट लगाने पड़ रहे हैं, मेरा बार बार गला अजीब सा हुए जा रहा है। और साथ में बनाई है दाल, काली मसूर की दाल बनाई है। मैं कुकर एक हाथ से खोलने की कोशिश कर रही थी बट पॉसिबल नहीं हो पाया। तो
खोल के अलग से दिखा दिया मैंने आपको, काले मसूर की दाल बनी है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है ये वाली दाल, दियो को तो बहुत अच्छी लगती है। अरहर की दाल और ये काले मसूर की दाल दियो की फेवरेट है और राजमा तो बस कहने ही क्या। फिर ये रात का टाइम है, खाना खा के आ गए थे हम लोग, काफ़ी रात का टाइम है, खाना खा के आने के बाद मैंने बिग बॉस देखा ओटीटी पे स्टार्ट हो गया है तो वो देखा। क्या बेचना है, बाल्टी लो, टब लो, खरीद लूँ। क्या एक काय के लिए ख़रीद लूँ?
खरीद लो।
अरे नहीं यार, बहुत है हमारे घर में। तो यहाँ पर बस गुड नाइट कर रही हूँ मैं आप लोगों को। मैं टीवी ही देख रही हूँ, अभी भी वही चल रहा है ओटीटी वाला, दियू सो गई है। और आजकल हम सोफ़ा कम बेड पे ही सोते हैं तो बस बाय बाय, ठीक है, अपना ध्यान रखना, फैमिली का ध्यान रखना, बच्चों का खासतौर पे ध्यान रखना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड के संग। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ जो है बेल बटन प्रेस कर देना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को टाइम पर मिल सके। है ना भाई दियू? बाय बाय कर दो आप भी।
बाय बाय।
दियू सो के अभी जस्ट उठी है, सो के उठ के सीधा मम्मी को ढूंढते हुए बाहर आ गई है। मम्मी रात को देखो टीवी देख रही थी, आप सो गई थी ना, टीवी देख रही थी अकेले ही। अच्छा लगता है मम्मी अकेले छोड़ देती हो, तुम जल्दी जल्दी सो जाती हो। है भाई लड़की,
तो फिर आपने मुझे दिखाया क्यों नहीं?
कौन ही दिखाया, टीवी तो चल ही रहा था, उसमें मैंने क्या आंखें बंद कर दी थी आपकी। Bye bye.